क्या आपका भी आर्म्स का बिजनेस है और आप भी आपके बिजनेस को प्रमोट करने के लिए Facebook पर Facebook lead ads run करते हैं? तो ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल है। जी हाँ, आज का हमारा टॉपिक है send automated WhatsApp message to your arms industries lead. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ये समझेंगे कैसे आप एक ऐसा ऑटोमेशन बना सकते हैं Facebook लीड एड्स और WhatsApp के बीच में कि जब भी कोई न्यू लीड जनरेट हो Facebook लीड जनरेशन फॉर्म से तो automatically वो लीड को एक Automated WhatsApp message चला जाए उसके फोन नंबर पे। जी हाँ, पॉसिबल है। आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, जो कि एक अमेजिंग ऑटोमेशन सॉफ्टवेयर है। इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको ये पूरा ऑटोमेशन बनाना है। ट्रिगर में आपको लेना है Facebook lead ads, action step में आपको कोई भी ऑफिशियल WhatsApp ए पी आई लेना है, फॉर एग्जांपल वाटी, इंटरेक्ट या फिर ए आई सेंसी। मेरे यूज केस में मैं यूज कर रहा हूँ WhatsApp क्लाउड ए पी आई का, जो कि एक पॉपुलर WhatsApp ए पी आई है। तो दोस्तों क्या आप भी पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप सीखना चाहते हैं? तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे।
ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पर मैंने Facebook का अकाउंट लॉगिन कर लिया मेरे ब्राउज़र में। इधर पर आप देख सकते हैं इस पर्टिकुलर पेज पे मैं काम कर रहा हूँ जिसका नाम है शील्ड टैग सॉल्यूशन। तो आप इधर पर ये अज्यूम कर सकते हैं कि मेरे आर्म्स इंडस्ट्री के बिजनेस को प्रमोट कर रहा हूँ इस पर्टिकुलर पेज पे, ठीक है। और इधर पर मैंने एक लीड एड फॉर्म भी क्रिएट कर लिया है जिसकी मदद से हम टेस्ट लीड जनरेट करेंगे। तो यहाँ पर मैं कोई लाइव एड रन नहीं कर रहा हूँ, इधर पर मैं पूरा प्रोसेस टेस्ट मोड में कर रहा हूँ, इसलिए यहाँ पर हम लीड एड्स टेस्टिंग टूल की मदद से एक टेस्ट लीड जनरेट करेंगे इस पर्टिकुलर लीड एड फॉर्म में, ठीक है। तो यहाँ पर मैं डिटेल्स कैप्चर कर रहा हूँ, full name, email, phone number. आप आपके अकॉर्डिंग जो भी डिटेल्स कैप्चर करना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग आप फॉर्म क्रिएट कर लेंगे, ठीक है। इधर पर मैंने एक टेम्पलेट भी क्रिएट कर ली है WhatsApp क्लाउड ए पी आई में। तो कुछ इस तरीके से आपको टेम्पलेट क्रिएट करना रहता है जिसकी मदद से आप WhatsApp पे मैसेज भेज सकते हैं। तो हम पूरा प्रोसेस समझेंगे कैसे आप टेम्पलेट क्रिएट कर सकते हैं, कैसे ये पूरा ऑटोमेशन वर्क करता है। बस आपको बने रहना है मेरे साथ इस वीडियो में लास्ट तक। सीधे आपको ले चलता हूँ Pabbly Connect के लैंडिंग पेज पे। दोस्तों आप भी इस पेज पे आ सकते हैं, सिंपली आपके ब्राउजर में टाइप करके Pabbly dot com slash connect. यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूज़र हैं तो आपको सिंपली क्लिक करना है साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं केवल दो मिनट में। दोस्तों आपको अकाउंट क्रिएशन पे हर महीने हंड्रेड फ्री टास्क भी मिलते हैं जिसकी मदद से आप ऐसे अमेजिंग ऑटोमेशन टेस्ट कर सकते हैं Pabbly Connect में। मैं एक एग्जिस्टिंग यूज़र हूँ इसलिए मैं क्लिक करूँगा साइन इन पर। उसके बाद दोस्तों आपको क्लिक करना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में, वो क्लिक करना है एक्सेस now और आप आ जाएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पे आपको राइट हैंड साइड पे एक बटन दिखेगा क्रिएट वर्कफ्लो का, इस पे आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है enter the name of the workflow. तो दोस्तों बेसिकली आपको यहाँ पे आपकी वर्कफ्लो को कोई नाम देना है और सिलेक्ट फोल्डर से आपको पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेना है जिस भी पर्टिकुलर फोल्डर में आप आपकी वर्कफ्लो को सेव करना चाहते हैं। अगर आप न्यू फोल्डर क्रिएट करना चाहते हैं तो आप क्रिएट फोल्डर वाली बटन से ये चीज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा क्रिएट वर्कफ्लो पे और लेट से यहाँ पर मैं मेरी वर्कफ्लो को नाम देना चाहता हूँ Send automated WhatsApp message to your arms industries lead. तो दोस्तों यही हमारा ऑब्जेक्टिव है, आप आपके हिसाब से कोई भी नाम दे सकते हैं यहाँ पर आपकी वर्कफ्लो को। उसके बाद सिलेक्ट फोल्डर से मैं पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो हम टेस्ट वर्कफ्लोज वाले फोल्डर में हमारी वर्कफ्लो को सेव करेंगे। क्लिक करेंगे क्रिएट वाली बटन पे और आप आ जाएंगे ये वाली स्क्रीन पे। दोस्तों यहाँ पे आपको दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जो हमारे ऑटोमेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर बोलता है when this happen, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो। तो एक्शन बोलता है do this, तो ऐसा कर दो। तो बेसिकली ट्रिगर हमारे ऑटोमेशन को स्टार्ट करता है और एक्शन में हम वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करते हैं जो हम करवाना चाहते हैं हमारी ऑटोमेशन में। तो यहाँ पे आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है, इधर पर आपको एक्शन एप्लीकेशन चूज़ करना है। सबसे पहले हम ट्रिगर वाले स्टेप में काम करेंगे, तो इधर पर आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है। चूज़ ऐप में आपको यहाँ पे सर्च करना है फेसबुक लीड एड्स, ठीक है। तो हम यहाँ पे सर्च करते हैं फेसबुक और नीचे से फेसबुक लीड एड्स चूज़ कर लेंगे। ट्रिगर इवेंट आपको यहाँ पे चूज़ करना है न्यू लीड इंस्टेंट और फिर आपको क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है connect Facebook lead ads account. तो बेसिकली आपको यहाँ पे जो फेसबुक लीड एड्स का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं। यहाँ पे आपको प्रीवियस सेव्ड कनेक्शन शो होते हैं। अगर आप यहाँ पे चाहते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो आपको यहाँ पे सिंपली क्लिक करना है connect with Facebook lead ad, तो आपका यहाँ पे कनेक्शन बिल्ड हो जाएगा। बस आपको यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो फेसबुक का अकाउंट है उसको आपको लॉगिन करके रखना है आपके ब्राउज़र में, ठीक है, जब भी आपका यहाँ पे कनेक्शन बिल्ड होगा। मैंने मेरा कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो मैं सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा रहा हूँ। क्लिक करेंगे सेव वाली बटन पे और आप देख सकते हैं हमारा जो फेसबुक लीड एड्स का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो गया है कनेक्ट। अब नीचे आप फील्ड्स देख सकते हैं पेज और लीड जनरेशन फॉर्म। तो इधर से आपको पर्टिकुलर पेज सिलेक्ट कर लेना है जिस भी पर्टिकुलर पेज पे आप काम कर रहे हैं। तो जो भी पेजेस आपने क्रिएट करके रखे होंगे आपके फेसबुक के अकाउंट में वो आपको तो मिल जाएंगे। हम इस पर्टिकुलर पेज पे काम कर रहे हैं जिसका नाम है शील्ड टेक सॉल्यूशन, तो इसको हम यहाँ से कर लेते हैं चूज़। उसके बाद यहाँ से लीड जनरेशन फॉर्म चूज़ कर लेंगे। तो हम न्यू लीड फॉर्म की मदद से एक टेस्ट लीड जनरेट करेंगे। तो ये पर्टिकुलर फॉर्म मैंने ऑलरेडी क्रिएट करके रखा है। इधर पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने पेज सेलेक्ट कर लिया है, यहाँ पर मैंने फॉर्म सेलेक्ट कर लिया है न्यू लीड फॉर्म, ठीक है। प्रीव्यू फॉर्म पे क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं फॉर्म हमारी स्क्रीन पे खुल गया है। इधर पर हम टेस्ट लीड जनरेट करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए आपको इधर पर क्लिक करना है save and send test request वाली बटन पे। तो आप इधर पर देख सकते हैं शो रहा है वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स, क्योंकि हमको एक टेस्ट सबमिशन करना है, ठीक है। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट नोट भी गिवन है, please note that after clicking the save and send test button you will need to generate sample submission of your lead ads form by clicking on the preview form button and filling out the form. Make sure that the lead generation form is live before making the sample submission. तो आपको इधर पर एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो लीड जनरेशन फॉर्म हो वो लाइव हो जब आप उसमें सैम्पल सबमिशन करें। इधर पर हम पूरा प्रोसेस टेस्ट मोड में कर रहे हैं, इसलिए हम लीड एड्स टेस्टिंग टूल की मदद से टेस्ट लीड जनरेट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको ले चलता हूँ लीड एड्स टेस्टिंग टूल पे। इधर पर मैं डमी डिटेल्स फिल करता हूँ। फॉर एग्जाम्पल फुल नेम हम यहाँ पे दे देते हैं एलेक्स जॉन, ओके, और ईमेल आईडी हम दे देते हैं for example Alex at the rate Pabblytudes dot com.
और यहाँ पे फ़ोन नंबर में हम यहाँ पे एक रैंडम फ़ोन नंबर दे देते हैं। ओके, नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, सबमिट कर देते हैं। तो आप इधर पर देख सकते हैं thanks you are all set. तो बेसिकली इधर पर हमने एक टेस्ट लीड जनरेट करी है इस पर्टिकुलर लीड एड फॉर्म में। Pabbly Connect में वापस चलते हैं तो आप इधर पर देख सकते हैं हमको यहाँ पे एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। इधर पर आप देख सकते हैं फुल नेम यहाँ पे शो रहा है एलेक्स जॉन, ईमेल आईडी यहाँ पे शो रही है Alex at the rate Pabblytues dot com, phone number वाली फील्ड में यहाँ पे रैंडम फ़ोन नंबर शो रहा है और इधर पर क्रिएटेड डेट एंड टाइम मिल गया है, आईडी यहाँ पे शो रही है, फॉर्म आईडी यहाँ पे शो रही है और कुछ अदर डिटेल्स। तो बेसिकली हमने हमारे ऑटोमेशन की जो फर्स्ट स्टेप है वो यहाँ पे कंप्लीट कर ली है। हमने फेसबुक लीड एड फॉर्म में एक टेस्ट लीड जनरेट करी, उसका रेस्पॉन्स हमने कैप्चर कर लिया Pabbly Connect में। दोस्तों यहाँ पे लिखा है इंस्टेंट, मतलब पूरा प्रोसेस इंस्टेंटली वर्क करता है, मतलब आपको ये ऑटोमेशन एक बार बनाना है उसके बाद automatically तुरंत ही अपना काम करेगा। अब हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, send automated WhatsApp message your arms industries lead. हमारा ऑब्जेक्टिव ये है जब भी हमको हमारे आर्म इंडस्ट्री लीड बिजनेस की लीड जनरेट हो फेसबुक लीड एड से, तो automatically वो लीड को हम एक ऑटोमेटेड WhatsApp message भेजते हैं उसके फ़ोन नंबर पे। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे एक्शन स्टेप में आना है। यहाँ पर चूज़ ऐप में आपको कोई भी WhatsApp ए पी आई चूज़ करना है, कोई भी ऑफिशियल WhatsApp A P I choose करना है। For example WhatsApp cloud A P I, Wati, A I Sensi या फिर इंटरेक्ट एक्सेट्रा। मेरे यूज़ केस में मैं यूज़ कर रहा हूँ WhatsApp क्लाउड ए पी आई का। तो इधर पर हम सर्च करते हैं व्हाट्सएप, ओके, और नीचे से हम WhatsApp cloud A P I choose कर लेंगे। एक्शन इवेंट आपको यहाँ पे चूज़ करना है सेंड टेम्पलेट मैसेज और क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है connect WhatsApp cloud A P I account. तो बेसिकली आपको यहाँ पे जो WhatsApp क्लाउड ए पी आई का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो अगर आप यहाँ पे चाहते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो आपको यहाँ पे डालना है token, phone number I D और WhatsApp बिजनेस अकाउंट आईडी। अब ये तीनों चीज़ें आपको कहाँ से मिलेंगी तो आपको इधर पर नीचे डिटेल्स पर लेना है, लेकिन उसके पहले आपको यहाँ पे WhatsApp क्लाउड ए पी आई का सेटअप करना रहेगा, ठीक है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पे लर्न मोर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको पूरा डॉक्यूमेंटेशन मिल जाएगा कैसे आप complete WhatsApp cloud A P I का सेटअप कर सकते हैं। इधर पर आपको दो वीडियोस मिल जाएंगी जो अवेलेबल है हमारे यूट्यूब चैनल पे, तो आप इन वीडियोस को चेक करके पूरा कंप्लीट सेटअप सीख सकते हैं। यहाँ पर है complete WhatsApp cloud A P I setup और इधर पर आप इस वीडियो के माध्यम से ये सीख सकते हैं generate permanent token for WhatsApp cloud A P I, ठीक है। तो अभी इधर पर मैं क्या करूंगा, यहाँ पर टोकन वाली फील्ड में मेरे पास जो टेम्प्रेरी टोकन है उसको यहाँ पर मैं डालूंगा, लेकिन आप अगर परमानेंट टोकन जनरेट करना चाहते हैं तो वो आप इन वीडियो पे देख के सीख सकते हैं, ठीक है। और इधर पर आपको बाकी की डिटेल्स भी मिल जाएंगी, इधर पर स्क्रीनशॉट्स गिवन है कैसे आपको प्रोसेस करना है, ठीक है। तो इधर पर मैं आपको डायरेक्टली ले चलता हूँ, यहाँ पर हम टोकन डालते हैं, फ़ोन नंबर आईडी डालते हैं, WhatsApp business account I D डालते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको ले चलता हूँ WhatsApp क्लाउड ए पी आई के डैशबोर्ड पे। तो यहाँ पर आपको ऐप्स क्रिएट करना रहता है, तो मैं इस पर्टिकुलर ऐप पे काम कर रहा हूँ, न्यू मैसेज ऐप, ठीक है। मतलब आप जब कंप्लीट सेटअप कर लेंगे तो इधर पर आपको ऐप भी क्रिएट करना रहेगा। मैंने ऑलरेडी सेटअप करके रखा है इसलिए हम इधर पर आगे का प्रोसेस कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैं इस पर्टिकुलर ऐप पे काम कर रहा हूँ जिसका नाम है न्यू मैसेज ऐप।
उसके बाद आपको यहाँ पे WhatsApp पे जाना है, फिर आपको यहाँ पे ए पी आई सेटअप पे क्लिक करना है। तो आपको यहाँ पे एक्सेस टोकन मिल जाएगा, फ़ोन नंबर I D मिल जाएगी और WhatsApp business account I D मिल जाएगी, ठीक है। तो ये डिटेल्स हम इधर से कॉपी कर लेते हैं। सबसे पहले इस टेम्प्रेरी एक्सेस टोकन को मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और सिंपली यहाँ पर हम टोकन वाली फील्ड में इसको पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे फ़ोन नंबर आईडी कॉपी कर लेते हैं इधर से, ओके, और यहाँ पर सिंपली पेस्ट कर देते हैं। और फिर हम इधर पर WhatsApp बिजनेस अकाउंट आईडी को भी कॉपी कर लेते हैं इधर से और सिंपली यहाँ पर हम पेस्ट कर देते हैं, ओके। इतना करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे क्लिक करना है सेव वाली बटन पे और आपका जो WhatsApp क्लाउड ए पी आई का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो जाएगा कनेक्ट। अब नीचे आप फील्ड्स देख सकते हैं, template name, language code, selected template I D, recipient mobile number और बॉडी फील्ड्स, ठीक है। तो यहाँ से आपको पर्टिकुलर टेम्पलेट चूज़ करना है जिस पर्टिकुलर टेम्पलेट पे आप काम कर रहे हैं। तो जो भी टेम्पलेट्स आपने क्रिएट करके रखी होंगी आपके WhatsApp क्लाउड ए पी आई के अकाउंट में, वो आपको इधर मिल जाएंगी। हम इस पर्टिकुलर टेम्पलेट पे काम कर रहे हैं जिसका नाम है न्यू लीड मैसेज, ठीक है। तो इधर पर मैं आपको टेम्पलेट भी दिखा देता हूँ। इस पर्टिकुलर टेम्पलेट में मैं काम कर रहा हूँ जिसका नाम है न्यू लीड मैसेज। तो कुछ इस तरीके से आपको टेम्पलेट क्रिएट करना रहता है जिसकी मदद से आप WhatsApp पे मैसेज भेज दें, ठीक है। तो यहाँ पर हमने हमारी टेम्पलेट सिलेक्ट कर ली है। अब इधर पर हमको रेसिपिएंट मोबाइल नंबर देना है और बॉडी फील्ड में यहाँ पे वेरिएबल की वैल्यू देंगे, ठीक है। तो आइए समझते हैं सबसे पहले वेरिएबल क्या होता है। तो यहाँ पर हम चलते हैं टेम्पलेट पे। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप न्यू टेम्पलेट क्रिएट करना चाहते हैं तो वो आप कैसे कर सकते हैं। आपको यहाँ पे आना है इधर पर ए पी आई सेटअप में और फिर आपको यहाँ पे क्लिक here वाली हाइपरलिंक पे क्लिक करना है। तो इधर से आप जितनी भी टेम्पलेट्स क्रिएट करके रखी होंगी आपने, वो आपको इधर पर मिल जाएंगी। जैसा कि आप इधर पर देख सकते हैं, जो भी टेम्पलेट्स मैंने क्रिएट करके रखी हैं वो इनका स्टेटस यहाँ पे एक्टिव शो हो रहा है। इधर पर एक्टिव टेम्पलेट ही आप यूज़ में ले सकते हैं। इधर पर आपको क्रिएट टेम्पलेट पे क्लिक करना है और यहाँ से आप न्यू टेम्पलेट क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप कैटेगरी चूज़ कर लेंगे, मार्केटिंग, यूटिलिटी या फिर ऑथेंटिकेशन। आपकी टेम्पलेट को कोई नाम देंगे, लैंग्वेज चूज़ करेंगे और फिर आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है, ठीक है। तो इधर से आप न्यू टेम्पलेट क्रिएट कर सकते हैं। हम चलते हैं हमारी एग्जिस्टिंग टेम्पलेट पे। तो यहाँ पर आपको मैं आगे का प्रोसेस समझाता हूँ। तो जब आप आपकी टेम्पलेट को कोई नाम दे देंगे और उसकी कैटेगरी चूज़ कर लेंगे, फिर कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पे आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं हेडर में, टेक्स्ट और मीडिया। अब इधर पर हेडर समझना है आपको। हेडर इधर पर एज अ हेडर की तरह वर्क करता है, मतलब जो भी टेक्स्ट, इधर पर टेक्स्ट लिया मैंने ग्रीटिंग्स, तो ये एज अ हेडर की तरह जाएगा। अगर आप इधर पर मीडिया सिलेक्ट करते हैं तो कोई भी इमेज, वीडियो, डॉक्यूमेंट या फिर लोकेशन आप मैसेज के पहले एज अ हेडर भेज सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, फॉर एग्जांपल इमेज लेते हैं तो यहाँ पर आपको चूज जे पी जी और पी एन जी फाइल इधर पर अपलोड करना है। तो वो फाइल मैसेज के पहले हमेशा हेडर की तरह जाएगी। तो इधर से आप ये चीज़ कर लेंगे, ठीक है। मैंने इधर पर टेक्स्ट रखा है ग्रीटिंग्स, मैं ग्रीटिंग्स वर्ड भेजना चाहता हूँ एज अ हेडर में, ठीक है। उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आती है बॉडी। तो बॉडी में आपको स्टैंडर्ड मैसेज ड्राफ्ट करना है, जो मैसेज आप भेजना चाहते हैं आपकी पर्टिकुलर लीड को। तो यहाँ पर मैंने एक सैम्पल मैसेज ड्राफ्ट करके रखा है, एक स्टैंडर्ड मैसेज ड्राफ्ट करके रखा है। आप जो भी मैसेज भेजना चाहते हैं वो आपके अकॉर्डिंग इधर पर आप ड्राफ्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने मैसेज ड्राफ्ट करा है ग्रीटिंग्स हेलो, इधर पर डेमो पर्सन शो रहा है, ये एक वेरिएबल है, वेरिएबल को हम अभी समझते हैं। Thank you for expressing interest in our offerings. Feel free to browse through our product service and if you have any questions we are here to assist. Okay, thank you. तो इधर पर मैंने एक स्टैंडर्ड मैसेज ड्राफ्ट करा है। अब यहाँ पर आपको वेरिएबल समझना है, तो बेसिकली आप इधर पर कितने भी वेरिएबल्स ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक ही वेरिएबल लिया है जो कि है नेम। तो वेरिएबल का इधर पर इंपॉर्टेंस ये है कि जो भी वैल्यू आप हमेशा डायनेमिक चाहते हैं उसको आप इधर पर वेरिएबल की तरह रखते हैं। मतलब कि इधर पर मैंने नेम रखा तो मैं चाहता हूँ कि मेरा मैसेज तो ऐसा कैसा जाए लेकिन हमेशा नेम चेंज हो जाए पर्टिकुलर लीड का, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर आप वेरिएबल रखेंगे, है ना। और वेरिएबल आप जो भी ऐड करते हैं तो उसकी सैंपल बॉडी कंटेंट वैल्यू इधर पर देना है। फॉर एग्जांपल इधर पर मैंने दिया है डेमो पर्सन, मतलब रिकॉग्नाइज हो जाए कि ये वेरिएबल क्या बोलना चाह रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इधर पर ये चीज़ कर लेंगे। फिर उसके बाद फूटर और बटन्स भी आप इधर पर ऐड कर सकते हैं जो कि ऑप्शनल है। मैंने इधर पर फूटर बटन्स नहीं रखा है, ठीक है, आप आपके अकॉर्डिंग रख सकते हैं, ठीक है। तो इधर पर मैंने एक ही वेरिएबल लिया है। Pabbly Connect में वापस चलते हैं। तो इधर पर रेसिपेंट मोबाइल नंबर में आपको क्या डालना है, यहाँ पर आपको recipient mobile number manually type नहीं करना है, यहाँ पे आपको मैपिंग का इस्तेमाल करना है जो कि एक इंपॉर्टेंट स्टेप है, ठीक है। तो डेटा मैप आप कैसे करेंगे, डेटा मैप आप कुछ इस तरीके से करेंगे। ये आप देख सकते हैं प्रीवियस स्टेप का रेस्पॉन्स यहाँ पे शो हो रहा है। तो कुछ इस तरीके से आप फ़ोन नंबर मैप कर देंगे पर्टिकुलर लीड का। मैपिंग का इंपॉर्टेंस क्या है दोस्तों, मैपिंग का इंपॉर्टेंस ये है कि एक बार आप यहाँ पे डेटा मैप कर देंगे प्रीवियस स्टेप से, उसकी मदद से आपको हमेशा डायनेमिक रेस्पॉन्स जनरेट होगा। मतलब ये कि जब भी हमारा वर्कफ्लो रन होगा और जो भी न्यू वैल्यू हमको रिसीव्ड होगी वो वैल्यू automatically इस वैल्यू की जगह आ जाएगी और ये वैल्यू चेंज हो जाएगी क्योंकि हम डेटा मैप कर रहे हैं। कोई भी चीज़ आप इधर पर मैनुअली टाइप करेंगे वो हमेशा स्टैटिक रहेगा, वो चेंज नहीं होगा, ठीक है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये तो एक डमी फ़ोन नंबर है, इस नंबर पे WhatsApp message कैसे जाएगा, तो यहाँ पर आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अभी मैं इस नंबर को रिप्लेस करूँगा एक वैलिड फ़ोन नंबर के साथ जिसकी मदद से मैं आपको WhatsApp पे मैसेज शो कर पाऊँ। बट आप जब ये ऑटोमेशन बनाएंगे तो आपको इधर पर मैपिंग का ही इस्तेमाल करना है जिसकी मदद से हमेशा डायनेमिक रेस्पॉन्स जनरेट हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बॉडी फील्ड वाली फील्ड में आपको वेरिएबल की वैल्यू देना है। तो इधर पर हमने एक ही वेरिएबल लिया है नेम, इधर से हम नेम मैप कर देते हैं एलेक्स जॉन, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है save and send test request वाली बटन पे। अब इधर पर हमको एक इनवैलिड रेस्पॉन्स रिसीव्ड होगा क्योंकि ये एक क्योंकि ये एक डमी फोन नंबर पे इधर पर आप देख सकते हैं एरर आ गया है, recipient phone number not in allowed list, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, यहाँ पर हम इस नंबर को रिप्लेस करते हैं एक वैलिड फोन नंबर के साथ जिसकी मदद से मैं WhatsApp पे आपको मैसेज शो कर पाऊँ। तो यहाँ पर मैं एक वैलिड फ़ोन नंबर डाल देता हूँ। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पर मैंने एक वैलिड फ़ोन नंबर डाल दिया है। अब हम क्लिक करते हैं save and send test request वाली बटन पे और आप यहाँ पे देख सकते हैं हमको यहाँ पे एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया। इधर पर आप देख सकते हैं कॉन्टैक्ट में अब इधर पर एक वैलिड फ़ोन नंबर शो हो रहा है, ठीक है। मैसेजिंग प्रोडक्ट में यहाँ पे WhatsApp शो हो रहा है और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैसेज स्टेटस में यहाँ पे एक्सेप्टेड शो हो रहा है जो कि एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स है। तो आइए मैं आपको चेक कराता हूँ ये पर्टिकुलर वैलिड फ़ोन नंबर पे मेरे को जो WhatsApp message रिसीव हुआ है उसका स्क्रीनशॉट मैं आपको यहाँ पे शो करता हूँ। और जी हाँ दोस्तों, आप इधर पर देख सकते हैं कुछ इस तरीके का हमको मैसेज रिसीव हुआ है।
Greetings, hello Alex John, thank you for expressing interest in our offerings. Feel free to browse through our product service and if you have any questions we are here to assist, thank you. तो आप इधर पर देख सकते हैं जो मैंने हेडर टेक्स्ट रखा था ग्रीटिंग्स, वो इधर पर हेडर में आ गया है। और इधर पर आप देख सकते हैं एलेक्स जॉन आ गया, जो मैंने वेरिएबल ऐड करा था नेम, तो इधर पर automatically पर्टिकुलर लीड का नाम आ गया एलेक्स जॉन, ठीक है। और ऐसा का ऐसा मैसेज हमको रिसीव हो गया जो मैसेज हमने ड्राफ्ट करा था हमारे WhatsApp क्लाउड ए पी आई में। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से। कुछ इस तरीके से आप आपकी लीड्स को WhatsApp message भेज सकते हैं। Pabbly Connect में वापस चलते हैं। आइए समराइज करता हूँ कि इस पूरे प्रोसेस में हमने क्या करा है। तो इस ऑटोमेशन में ट्रिगर में हमने लिया Facebook lead ads, trigger event हमने लिया new lead instant, action step में हमने लिया WhatsApp cloud A P I, action event हमने लिया सेंड टेम्पलेट मैसेज, जिसकी मदद से हमने पर्टिकुलर लीड को एक WhatsApp message भेज दिया। दोस्तों इधर पर लिखा है इंस्टेंट, तो मैंने आपको बताया था पूरा प्रोसेस इंस्टेंटली वर्क करता है, मतलब आपको ये ऑटोमेशन एक बार बनाना है, उसके बाद automatically तुरंत ही अपना काम करेगा। तो अगर आप भी इस पूरे ऑटोमेशन पे काम करना चाहते हैं या इस ऑटोमेशन को टेस्ट करना चाहते हैं तो इस वर्कफ्लो की जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा। तो आप बड़े ही आसानी से सेम वर्कफ्लो को क्लोन करके उस पर काम कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको इस वर्कफ्लो में कोई भी डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। Thank you.
यही नहीं दोस्तों, आप और भी इंडिकेशन बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपको कोई डाउट है या कोई क्यूरी है तो आप हमको मेल कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपकी कोई प्राइसिंग रिलेटेड इशू है तो आप हमको रीच आउट कर सकते हैं इस पर्टिकुलर लिंक पे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।